जय हिंद दोस्तों, भारतीय सेना की तैयारी करने वाले सभी जवानों को जय हिंद। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पहले सूचित कर दिया था कि आज से दोस्तों हमारा रेगुलर ये बैंच स्टार्ट हो गया। जिन दोस्त का एग्जाम 26 अप्रैल या इकतीस मई है उन सभी के लिए दोस्तों ये हमने बैंच स्टार्ट किया है, ठीक है। आज के सेशन के अंदर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि indain army exam की आपके पास कौन सी गाइड होनी चाहिए, कौन सी नहीं होनी चाहिए, क्या आपको पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, वो सारी डिटेल दोस्तों पूरी जानकारी इस सेशन के अंदर हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। क्योंकि दोस्तों बेंच तो हम मतलब अभी हम आपको क्वेश्चंस भी करवा सकते हैं, लेकिन बहुत से लड़के ऐसे हैं दोस्तों उनको ये भी पता नहीं है कि एग्जाम के अंदर उनके मतलब किस पार्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस लेवल से पूछे जाते हैं, कौन सी गाइड उनको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। तो ऐसी गलतियां दोस्तों आपको नहीं करनी है, ठीक है। पिछली जो बेंच था उसमें ऐसे भी लड़के थे, हालांकि अच्छे लड़के थे, लेकिन उसमें से बहुत से ऐसे जिनके मतलब ट्रेडमैन के बंदे थे उनको ये पता नहीं था कि उनकी एग्जाम में क्या पूछा जाता है क्या नहीं पूछा जाता है, ठीक है। हालांकि सभी को पता रहता है, लेकिन जैसे सौ बंदों में से सर पाँच या चार ऐसे बंदे होते हैं जिनको नहीं पता रहता कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना, वो कुछ और पढ़ लेते हैं, जिससे मेरे भाई आपका फिर सिलेक्शन है वो नहीं हो पाता। बड़ा भी हमें भी दुख होता है कि आप जब इतनी मेहनत करते हो फिर आपका अगर मेरिट सूची के अंदर अगर चयन नहीं होता तो बड़ा दुख आपसे कई गुना हमें भी होता है कि हमने आपको ये चीज़ अगर बता देते तो आपके सिलेक्शन में कोई दिक्कत नहीं होती। मेरा दोस्तों ये बेंच स्टार्ट करने का ये मतलब नहीं है कि मैं आपको ओनली टाइम पास कराऊं। मेरा ये टारगेट है कि अगर आप एग्जाम तक मेरे साथ बने रहोगे तो दोस्तों सिलेक्शन है वो मैं आपको मतलब हंड्रेड परसेंट अपनी तरफ से दूंगा और सिलेक्शन भी दोस्तों आपका हो जाएगा आराम से। इतना अच्छा दोस्तों मैं आपको पढ़ाऊंगा, इतने अच्छे दोस्तों होली के बाद मैं टीचर भी अवेलेबल कराऊंगा, एक से बढ़कर एक, ठीक है। आप बस होली तक वेट कीजिए, जब तक दोस्तों मैं अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आपको करवाता रहूंगा। लेकिन दोस्तों इसमें मेन बात हम कर लेते हैं कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, ठीक है। अपने सभी दोस्तों को आप बोल देना कि यहाँ पर indain army का निःशुल्क बेंच है वो स्टार्ट हो गया है, पूरी क्लासें चलेगी, मैथ रीजनिंग सबकी चलेगी। लेकिन दोस्तों जिस तरह से आपने फिजिकल किया था बिल्कुल उसी तरह से दोस्तों आपको रिटर्न है वो पास करना है। हमेशा दोस्तों जोश और जुनून के साथ पढ़ना है। जिस तरह से दोस्तों आपने फिजिकल किया था अगर उतनी मेहनत दोस्तों अगर आपने रिटर्न में लगाती तो मान के चलिए दोस्तों इस दुनिया में कोई नहीं है जो आपका सिलेक्शन रोक सकता है। दोस्तों indain army का पैटर्न उतना हार्ड नहीं है, आप फालतू में घबरा जाते हो कि 2020 में पता नहीं पैटर्न चेंज हो गया होगा, नहीं हुआ है। दो 2020 में जो पैटर्न है वो मैं अभी आपको पूरा बता दूंगा, ठीक है। जो बंदे जीडी, टीडीएन, टेक्निकल, एनए, क्लर्क सभी ट्रेड के लिए दोस्तों आज की ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। पूरा दोस्तों मैटर हम आप इसमें प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन सबसे पहली बात ये है दोस्तों कि आपको जोश और जुनून से पढ़ना है। अभी आपको कोई नहीं जानता, लेकिन दोस्तों दो महीने के बाद जैसे ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको पूरा हिंदुस्तान जानने लग जाएगा। दोस्तों कहते हैं ना कि देर से बनो पर कुछ बनो, देर से बनो पर कुछ बनो, क्योंकि वक्त के साथ लोग खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। दोस्तों अभी का ज़माना ये है, वर्तमान के समय दोस्तों लोग है वो खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं कि तुम क्या करते हो क्या नहीं करते। अगर आप indain army के अंदर होगे तो दोस्तों फीलिंग्स है वो अपने आप अलग आएगी, ठीक है। आपका दोस्तों जैसे मेरिट सूची के अंदर चयन होता है या जिन दोस्तों का तेईस फरवरी को हो गया है तो उनसे एक बार आप बात करके देखिए, बड़ा अच्छा लगता है। मतलब उनको ऐसा लगता है कि पता नहीं हम मतलब क्या बन गए। हकीकत की बात है, indain army एक बहुत अच्छी नौकरी है मेरे भाई। इसमें आपके सात पीढ़ियां हैं वो सुधर जाएगी। आपका छोटा भाई, आपके भाई बहन जो भी है सभी की मतलब यूँ मान के चलिए उनकी जो आगे की ज़िंदगी है दोस्तों वो बड़ी अच्छी बन जाएगी अगर आप indain army के अंदर सेलेक्ट हो जाओगे तो। मान के चलिए अपने माता पिता का नाम रोशन होगा, अपने गांव का नाम रोशन होगा, अपने इस देश का नाम रोशन होगा जब आपका चयन भारतीय सेना में होगा। तो दोस्तों हमेशा देखिए दोस्तों हमारे कर्म ही पहचान है, वरना एक नाम के तो हजारों इंसान है। अभी आपको कुछ नहीं मतलब कोई भी नहीं जानता। अच्छे कर्म कीजिए और indain army में जो आपने सपना देखा है भारतीय सेना में जाने का, वो दोस्तों आपका बहुत ही जल्द पूरा होगा। मंगलवार है, बालाजी का वार है, मैं बालाजी का भक्त हूँ और मैं ईश्वर से यही कामना करता हूँ कि जितने भी अपने चैनल पे सदस्य हैं उन सभी का भारतीय सेना में बहुत ही जल्द सिलेक्शन हो। क्योंकि दोस्तों बहुत से लड़के के मन में ये भी डाउट है कि सर पेपर अब की बार प्रोवाइड करा दिए तो क्या पता हमारा पेपर हार्ड आएगा या इजी। नहीं आएगा हार्ड मेरे भाई। जो मेन काम है वो आप सभी को पता है कि indain army का मेन काम फिजिकल और मेडिकल है, वो कितना हार्ड है। वो काम दोस्तों आपने क्लियर कर दिया है। मान के चलिए आप कोई छोटे मोटे व्यक्ति नहीं हो, आधे फौजी तो आप बन चुके हो, आधे पचास परसेंट फौजी आप बन चुके हो, बस पचास प्रतिशत ही आपको बनना है। पचास प्रतिशत आपको जैसे मतलब बन जाओगे तो आप पूरा सौ प्रतिशत फौजी हो जाओगे जैसे आपका मेरिट सूची में चयन हो जाएगा। तो आपको इसी जोश और जुनून के साथ आगे बढ़ना है, मेहनत कीजिए, अपने स्टडी पे विश्वास रखिए, किसी और के चक्कर में ना पड़िए भाई। सबसे बड़ी गलती ये कर देते हो तुम, ध्यान रखना। दोस्तों किसी ने कहा है कि खुद ही को कर बुलंद इतना, कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। और दोस्तों आप सभी की रजा यही है कि भाई हमें भारतीय सेना में जाना है, हमने फिजिकल मेडिकल क्लियर कर लिया है और अब हमें भारतीय सेना में जाना है। दोस्तों ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। ये आज दोस्तों हमने नया बैंच स्टार्ट किया है, इसलिए दोस्तों ये दो शब्द मैंने आपको बोल दिया। अगर मैंने कुछ ज़्यादा बोल दिया, अगर मेरे से गलती हो गई तो अपना छोटा भाई या बड़ा भाई मानकर मुझे माफ़ कर देना। लेकिन मैं दोस्तों आपको यकीनन ये बता देता हूँ कि अगर एग्ज़ाम तक जो भाई एग्ज़ाम तक हमारे साथ जो टिका रहेगा उसका सिलेक्शन है वो डेफिनेटली होगा। इतने अच्छे कंटेंट, इतने अच्छे क्वेश्चंस थ्योरिकल बिल्कुल होने के बाद में बोर्ड पर आपको प्रत्येक पार्ट वाइज की आपके मतलब इस तरह के आपको पूरी मतलब साइंस वगैरह मैथ रीजनिंग अच्छी तरीके से दोस्तों एक से बढ़कर एक टीचर द्वारा आपको हम पढ़ाएंगे। आप विश्वास रखिए। आप इतने दिन आपने वेट किया, थोड़ा वेट और कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं लेकर आ जाऊंगा। अभी मैं दोस्तों आपको परीक्षा का पैटर्न बता देता हूं। आपको कौन सी गाइड आपके पास, जैसे नर्सिंग का बंदा है तो आपके पास कौन सी गाइड होनी चाहिए, टेक्निकल है का है तो आपके पास कौन सी गाइड होनी चाहिए, जीडी का एट्थ पास का या टेंथ पास का है तो आपके पास कौन सी गाइड होनी चाहिए ताकि आपके सिलेक्शन में कोई दिक्कत ना हो। बहुत से ऐसे लड़के हैं जिनको पता नहीं है, वो पता नहीं दूसरी किताब लेकर बैठ जाते हैं, उनसे एक भी क्वेश्चन नहीं आता है एग्जाम में। तो वो गलती दोस्तों आपको नहीं करनी है। आपको इस बार दोस्तों indain army की वर्दी है वो पहननी है। सभी को जय हिंद, सभी को राम राम। आज के सेशन की दोस्तों हम शुरुआत कर लेते हैं। दोस्तों जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर देना। आप indain army की तैयारी करते हो दोस्तों, indain army दोस्तों बहुत बड़ी सेना है। इसी सेना के कारण दोस्तों आज हम यहाँ पर अपने आप को दोस्तों सुरक्षित महसूस करते हैं। देखिए दोस्तों हम सबसे पहले बात कर लेते हैं जीडी की। सबसे पहले दोस्तों हम जीडी की बात करते हैं, जनरल ड्यूटी। अधिकतर आप में से जो लड़के हैं वो जीडी के ज़्यादा है, ठीक है, जीडी के ज़्यादा है दोस्तों। आपके एग्जाम में भाग ए आता है, वो आता है जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान का। पंद्रह क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन दोस्तों दो नंबर का होता है, आप सभी को पता है। भाग बी में आता है दोस्तों सामान्य विज्ञान, पंद्रह क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है। जीके और जीएस आपके सौ में से साठ नंबर के अहम भूमिका निभाते हैं। दोस्तों आपका भाग सा आता है, वो आता है गणित एंड रीजनिंग का, ठीक है, मैथ और रीजनिंग का आता है। पंद्रह क्वेश्चन दोस्तों मैथ के आते हैं और पांच क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं रीजनिंग के। टोटल दोस्तों मिलाकर आपका जो पेपर टोटल क्वेश्चन होता है दोस्तों ये होता है पचास क्वेश्चनों का, सौ नंबर का दोस्तों आपका पेपर होता है और सौ नंबर का ही दोस्तों आपका होता है फिजिकल, ठीक है। इसमें अब आप क्या चीज़ें आपको मतलब कौन सी गाइड के द्वारा पढ़ना है जीडी वालों को, बंदों को, तो वो मैं दोस्तों आपको लास्ट में बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों मैं सभी ट्रेड का आपको पैटर्न बता देता हूं, ठीक है। ये जीडी का पैटर्न है, जिस भाई को नहीं पता है इस स्लाइड का वो स्क्रीनशॉट ले ले या इनको नोट कर ले कि हमारे ये ये मतलब इत, इस सब्जेक्ट से इतने इतने क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे, ठीक है। बहुत से ऐसे लड़के हैं जिनको नहीं पता रहता, लेकिन बहुत से इनको एज सबको पता भी है, वो ये से भी सोच रहे हैं कि सर पता नहीं आप तो टाइम पास करवा रहे हो। मेरे भाई टाइम पास नहीं करवा रहे, अगर हम टाइम पास करवाते तो हम आपको पढ़ाते ही क्यों, सही बात है ना। तो आप indain army की तैयारी करते हो, थोड़ा सब्र रखो भाई, सब कुछ देखिए सर, सब्र का फल वो मीठा होता है। वो कहते हैं ना कि जितना गहरा कुआं होगा पानी उतना ही मीठा होगा, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, आपका सिलेक्शन करवाना अब हमें हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। हम इतनी अच्छी तैयारी करवा देंगे कि एग्जाम से पहले आप खुद दूसरों लड़कों को कहने लग जाओगे कि हमने कहाँ से भी कोचिंग नहीं की, ऑनलाइन हमने अपने मोबाइल में कोचिंग की और आज हमारा सिलेक्शन है वो भारतीय सेना में हो गया। तो आप विश्वास रखिए, जिन जो भाई हमसे पहले पढ़े हैं आप उनको पूछ सकते हो कि सर ने बिल्कुल अच्छी तैयारी करवाई या नहीं करवाई। हम करवाएंगे भाई, आप टेंशन मत लीजिए, आप ही हमारे छोटे भाई या बड़े भाई की तरह, ऐसा नहीं है कि हम मतलब कुछ और है और आप कुछ और हो भाई, ठीक है। दोस्तों बात करते हैं ट्रेडमैन एट्थ पास और टेंथ पास की।
ठीक है, आप सभी को पता है किस कैटेगरी के अंदर मतलब जिसकी जीडी से ओवरेज हो जाता है वो बाद में टीडीएन के अंदर फॉर्म है वो फिलअप करता है। दोस्तों इसमें भी भाग ए आता है, पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं सामान्य ज्ञान का, ठीक है। जीडी और ट्रेडमैन का पैटर्न सेम है एट्थ पास और टेंथ पास का, ठीक है। आपके एग्जाम में दोस्तों बराबर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों कि जो अभी तेईस फरवरी को जो एट्थ पास का एग्जाम हुआ था उसमें दो क्वेश्चन जीके के अंदर कंप्यूटर के इंक्लूड किए थे, टेंथ पास के अंदर नहीं किए थे, ओनली एट्थ पास के अंदर किए थे। तो जो भाई एट्थ पास ट्रेडमैन से हैं तो वो एक एस के की गाइड आती है, बीस पच्चीस रुपए तक आती है, तो वो गाइड आप ले लेना। और उससे क्योंकि एक नंबर भी बहुत होता है दोस्तों, एक क्वेश्चन भी बहुत होता है, मेरिट के लिए ध्यान रखना। अगर एक क्वेश्चन डिफिकल्ट आ जाए और डिफिकल्ट वाला अगर आप राइट कर देते हो तो आपका मेरिट सूची में बहुत ऊपर चला जाता है आपका स्थान, ये मेरे भाई आप ध्यान रखना, ठीक है। तो ये मत सोचना कि सर दो ही क्वेश्चन आए थे, दो क्वेश्चन नहीं मेरे भाई, एक नंबर पॉइंट भी बहुत कम होता है, जो बंदे रहते हैं ना उनको पता है भाई, ठीक है। आपके भी एग्जाम में टोटल पचास क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सौ नंबर का आपका फिजिकल होता है, सौ नंबर का आपका पेपर होता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड की। देखिए नेक्स्ट ट्रेड है दोस्तों टेक्निकल का। अगर आपका सपना या आपके किसी दोस्त का सपना है टेक्निकल में जाने का, अगर वो साइंस का स्टूडेंट है तो देखिए उसके एग्जाम में दोस्तों जीके के हैं वो पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन है वो उसका चार नंबर का होता है। दोस्तों मैथ के हैं वो टेक्निकल में पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रीजनिंग के हैं वो पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री के हैं वो दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिजिक्स के हैं वो पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी मैं आपको बता दूंगा कि आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री है वो कहाँ से और कैसे तैयार करनी है, कैसे पढ़नी है, टेंशन ना लीजिए, पूरा देखते जाइए आराम से, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी चीज़ है वो बताती जाएगी। जो साथ में नए बंदे जुड़ते हैं या जो छोड़कर चले जाते हैं कोई दिक्कत नहीं है भाई, जिसको नौकरी लगना है वो आराम से भाई देखता रहे, कोई दिक्कत नहीं है। लाइक कर देना, लाइक नहीं किया है। देखिए दोस्तों टोटल इसमें टेक्निकल में भी क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं पचास। इनका दोस्तों पेपर है ये होता है दो सौ नंबर का, ठीक है। इसमें टेक्निकल में फिजिकल के नंबर है वो इंक्लूड नहीं किए जाते हैं मेरे भाई। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड की। नेक्स्ट ट्रेड देखिए दोस्तों, अगर आपका सपना सी एल के या एस के टी है, अगर साठ परसेंट अबव आपके नंबर है, अच्छे नंबर है, मैथ से आप हो, तो आप क्लर्क के अंदर फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हो। या जिस भाई के ऐसे भी कमेंट्स बहुत आते हैं कि सर मेरी हाइट जो वर्तमान में फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं वो बोल रहे हैं कि सर मेरी हाइट है वो 163 है, तो भाई वो आप जा सकते हो। जिस भाई की एक सौ बासठ सेंटीमीटर से अबव हाइट है या 170 से नीचे है तो वो क्लर्क के लिए फॉर्म है वो अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लर्क के अंदर दोस्तों जीके के क्वेश्चन है ये पाँच पूछे जाते हैं, मैथ के है ये दस पूछे जाते हैं, साइंस के दोस्तों पाँच पूछे जाते हैं, इंग्लिश के हैं पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये अहम भूमिका निभाते हैं भाई इंग्लिश के। कंप्यूटर के हैं ये पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टोटल अब दोस्तों आपकी क्वेश्चन है ये पचास क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन चार नंबर का होता है और इसमें ये दो सौ नंबर का आपका पेपर होता है। इसमें भी फिजिकल के नंबर है वो इंक्लूड नहीं किए जाते।
बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड की, एनए की। दोस्तों एनए के अंदर देखिए, एनए के बच्चे बहुत ही कम मिलते हैं, आपको भी पता होगा, हमारे चैनल पे भी वैसे ज़्यादा नहीं है भाई, लेकिन फिर भी हमारा कर्तव्य है कि हम भी बताते हैं, ठीक है, क्योंकि एक भी बहुत होता है भाई। देखिए दोस्तों जो एनए का साथी है उसके एग्जाम में जीके के 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही प्रक्रिया है टेक्निकल और क्लर्क वाली, एक क्वेश्चन 4 नंबर का होता है। मैथ के 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिजिक्स के हैं दोस्तों, फिजिक्स के पूछे जाते हैं 5 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 15 क्वेश्चन और बायोलॉजी के 15 क्वेश्चन। टोटल अबाउट क्वेश्चन है वो 50 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। 200 नंबर का दोस्तों आपका है ये पेपर होता है। अब दोस्तों इसमें फाइनली हम बात कर लेते हैं कि आपको किस ट्रेड को कौन सी गाइड पढ़ना है, कौन सी नहीं पढ़ना है। अगर ये गाइड दोस्तों आपके पास है, अगर नहीं है तो आप इसे ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं एनए की, ठीक है। एनए वाले के पास दोस्तों गाइड है वो ये होनी चाहिए। सबसे पहली गाइड तो होनी चाहिए दोस्तों राम सिंह के एस के मॉडल टेस्ट पेपर और थ्योरी वाली, ये दोनों गाइड दोस्तों आपके पास सबसे पहले तो ये होनी चाहिए। जिसके पास नहीं है ले लेना, हालांकि जो आर्मी की तैयारी करता है तो उसके पास ये गाइडें मिल जाती है, बड़ी अच्छी बात है। इसके बाद दोस्तों नर्सिंग वालों के लिए ध्यान रखना, ओनली एनए वालों के लिए सभी ट्रेड के बारे में बताऊंगा कौन सी गाइड होना चाहिए। दोस्तों नर्सिंग के लिए देखिए आपको क्या करना है कि बायो और केमिस्ट्री के आपके एग्जाम में है वो अभी हमने बताया कि कितने पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको लुसेंट से है ना दोस्तों, ये बायो और केमिस्ट्री है वो लुसेंट से तैयार करना है। ध्यान रखना लुसेंट है ये थ्योरी वाली लेके आना है, ऑब्जेक्टिव वाली नहीं लेके आना है। ऑब्जेक्टिव अगर आपके एग्जाम के 10 दिन पहले पढ़ते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी मेरे भाई आपके एग्जाम में टाइम है तो आप थ्योरी वाली लुसेंट की गाइड लेकर आइए, उसको अच्छे तरीके से रीड कीजिए। एनए के बंदे हैं उनके लिए ये सूचना है। आप रेलवे की स्पीड आती है उससे अपना जीके और जीएस तैयार कर लीजिए, नॉर्मल कोई दिक्कत नहीं है। मैं बता देता हूँ जीके और मैथ और जो आपके एग्जाम में अगर रीजनिंग पूछी जाती है तो वो हमारे चैनल से गलत क्वेश्चन नहीं होगा। मेन फोकस आपको बायो और केमिस्ट्री पे करना है। हो सकेगा तो मैं होली के बाद में जो टीचर लगाऊंगा वो केमिस्ट्री और बायो का भी लगा दूंगा, अगर लड़के हो गए तो। बाकी इसमें देखिए दोस्तों जो एक एनडीए की गाइड आती है, क्योंकि आपका जो पेपर बनाता है वो एनडीए वाले बनाते हैं, ठीक है। आपको पता है एनडीए कितनी बड़ी पोस्ट है, तो एनए का पेपर है वो एनडीए वाले बनाते हैं। तो एनडीए की एक गाइड आती है, उसके अंदर बायो और केमिस्ट्री के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको आप एक बार ज़रूर रीड कीजिए, ठीक है। ये सूचना एनए वालों के लिए, अगर आपके पास इतना मैटर है तो मान के चलिए इस दुनिया में कोई नहीं है जो आपका सिलेक्शन रोक सकता है। आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर लीजिए, पैटर्न उतना हार्ड नहीं रहता, हार्ड मैटर है वो आपने क्लियर कर दिया है, लाइब्रेरी ज्वाइन कर लीजिए, आराम से पढ़ाई कीजिए, आराम से आपका सपना भारतीय सेना में जाने का है वो पूरा हो जाएगा मेरे भाई।
अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड की। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगर आपका टेक्निकल ट्रेड है तो टेक्निकल वालों को देखिए दोस्तों आपके पास गाइड है वो कौन कौन सी होनी चाहिए। देखिए आपके पास सबसे पहले दोस्तों राम सिंह के एस के मॉडल पेपर और थ्योरी वाली गाइड है, ये आपके पास होनी बहुत ही ज़रूरी है, मान के चलिए। इसके बाद दोस्तों जो लूसेंट की गाइड है दोस्तों, लूसेंट की गाइड थ्योरिकल वाली, ये टेक्निकल और एनए इन दोनों के पास होनी चाहिए। इसमें से दोस्तों आपके जो टेक्निकल के बंदे हैं उसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस आप इनसे लूसेंट थ्योरिकल से आप तैयार कर सकते हो घर पे आराम से स्टडी करके, ठीक है। ज़्यादा पैटर्न उतना हार्ड नहीं आता मेरे भाई। देखिए दोस्तों रेलवे की स्पीडी गाइड आती है, उसमें भी आप अपना जीके जीएस है वो तैयार कर सकते हो। एनए का पेपर थोड़ा टेक्निकल से डिफिकल्ट पूछा जाता है लेकिन उतना हार्ड नहीं आता। अभी जो तेईस फरवरी को एग्जाम हुआ था बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे गए थे। दोस्तों आपकी जो मैथ और रीजनिंग पूछी जाती है वो हमारे इस चैनल पर आपको कवर हो जाएगी। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट ट्रेड की। नेक्स्ट ट्रेड देखिए दोस्तों, अगर आप दोस्तों टेंथ पास टीडीएन या एट्थ पास टीडीएन का फॉर्म आपने फिलअप किया, उसका अगर आप एग्जाम 26 अप्रैल या इकतीस मई या फिर आपका छोटा भाई आगामी अगर एग्जाम देने वाला है तो आपके पास सबसे पहले राम सिंह के एस के गाइड मॉडल पेपर और थ्योरी वाली गाइड ये होनी चाहिए। अभी आप थ्योरी वाली गाइड पढ़िए पूरी, अगर वो थ्योरी वाली पूरी गाइड कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आप मॉडल पेपर को सोल्व कीजिए कि इसमें आप कितने क्वेश्चन है वो कर पाते हो। ये पूरी गाइड कंप्लीट होने के बाद में आपको पढ़ना है रेलवे स्पीडी से जीके और जीएस, और जो हम चैनल पे करवाएंगे वो पढ़ना है। मैं दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए ये प्रक्रिया बता रहा हूँ, ठीक है। ये ना बता के मैं डायरेक्ट आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बता सकता था, लेकिन फिर क्या है कि आप बाद में मैसेज करोगे सर हम कौन सी गाइड पढ़े, कौन सी हमारे पास होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो ये सारा झंझट दोस्तों मैं अभी आपको क्लियर करवा देता हूँ ताकि आपको बाद में कमेंट, बाद में हम जो क्लास लेंगे ना, ओनली बस आपको क्लास पे फोकस करना है और इन किताबों को आपको पढ़ना है भाई, ठीक है। आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। टीडीएन वाले जो बंदे हैं मैथ रीजनिंग है वो चैनल पर कवर हो जाएगी। एट्थ पास के हैं वो ध्यान रखना, कंप्यूटर के क्वेश्चन है वो एस की गाइड आती है, मैंने आपको पहले भी बता दिया, वहाँ से एट्थ वाले है ना एक बार रीड कर लेना भाई, ठीक है। उतने हार्ड तो हालांकि नहीं पूछे जाते हैं लेकिन कभी कभार क्या है पूछ लिए जाते हैं, तो एक क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब दोस्तों मेन बात करते हैं हम जीडी की, ठीक है। जीडी के बंदे ज़्यादा होते हैं और हमारे चैनल पे भी बहुत ही है, और सबसे ज़्यादा सिलेक्शन हमारे चैनल से जीडी वालों का होता है, क्योंकि जीडी और ट्रेडमैन के बंदे हमारे चैनल पे ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि अभी तक हमने केमिस्ट्री और फिजिक्स का टीचर नहीं लगवाया ना, इसलिए एनए और टेक्निकल के कम होते हैं। हालांकि उनका जीके वीक रहता है तो वो भी रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब की बार होली बाद में हम आपके लिए पूरा टीचर की व्यवस्था करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए, पूरा आपको बोर्ड पर पढ़ाएंगे। बस आप तो जोश और जुनून के साथ पढ़िए, और जो दिन भर में सुनते हैं कृपया नौ बजे लाइव आने की आपको कोशिश करनी है। और जितने भी आप दोस्त हो अपने सभी दोस्तों को शेयर करके, जो भी मतलब बाहर कोचिंग के अंदर नहीं जा पाते ज़्यादा पैसा देकर, तो उन सभी के लिए दोस्तों हमने ये व्यवस्था की है, ठीक है। हम भी अपने देश की बड़ी दिल और शान से मतलब तैयारी करवाते हैं, आपको टेंशन ना लीजिए। आपको जितनी खुशी होती है उसे कई गुना हमें भी खुशी होती है कि हम indain army की तैयारी करवाते हैं दोस्तों। इसका नाम सुनते ही दोस्तों एक बार तो गिरा हुआ व्यक्ति दौड़ने लग जाता है, मान के चलिए इसमें बहुत जोश और जुनून होता है, आपको भी पता होगा। दोस्तों जीडी वालों के लिए देखिए दोस्तों सबसे पहली जो वेरी इंपॉर्टेंट गाइड है वो है Ram Singh model test paper और थ्योरी। पहले आपको थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी क्लियर होने के बाद आपको दोस्तों मॉडल टेस्ट पेपर है वो आपको सोल्व करना है। इसके बाद में देखिए दोस्तों आपके पास रेलवे की स्पीडी गाइड होनी चाहिए, उसमें से दोस्तों आपको जीके जीएस अगर ये गाइड आपकी क्लियर हो जाती है तब आपको दोस्तों ये पढ़ना है, ठीक है। ये अभी मैंने दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि सर आपने इतनी सारी गाइड ही बता दी तो आप क्या पढ़ोगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है, लेकिन भाई ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप खुद मेरे को मेरे को पता है कि पंद्रह दिन बाद में कॉल करोगे कि सर हमने एस के को पूरा रट लिया, अब हम कौन सी गाइड पढ़ें। तो पहले आपको एस के पूरा रटने के बाद जो मैं आपको दोस्तों ये गाइड बता रहा हूँ ना, ये आपको रटना है, ठीक है। और जो हम चैनल पे आपको पढ़ाएंगे तो हमारे पास तो यहाँ पर बहुत सारी गाइडें हैं, उन सब का हम निचोड़ आपको पढ़ाएंगे। हमारे पास बहुत से प्रीवियस पेपरों के क्वेश्चन है, टेंशन ना लीजिए। 2009 के बाद में जो पूछे जा रहे हैं हमारे पास जो अवेलेबल क्वेश्चन है वो हम आपको करवाएंगे, टेंशन ना लीजिए। ज़्यादातर हम क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में करवाएंगे, टेंशन ना लीजिए। कभी कभार टाइम कम होता है तब हम हिंदी के अंदर लेते हैं, बाकी इंग्लिश के अंदर ही लेते हैं मेरे भाई। देखिए जीडी की दोस्तों मैथ और रीजनिंग है वो चैनल पर आराम से दोस्तों होली के बाद कवर हो जाएगी, टेंशन ना लीजिए भाई। दोस्तों ये हो गया आपका पूरा syllabus, हमने आपको बता दिया। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। जिस भाई को अगर पसंद आया है तो जाते जाते आप लाइक कर दीजिए, जिसको नहीं आया है तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि सर आप ये चीज़ और कीजिए ताकि हमारे सिलेक्शन में कोई बाधा ना हो। आपका जो भी मत होगा हम उसे ध्यान में रखेंगे, सुनेंगे, टेंशन ना लीजिए। हम ही आप ही की तरह हैं भाई, ये नहीं है कि हम आपका कमेंट्स नहीं पढ़ेंगे। सभी के कमेंट्स है वो ज़्यादा आते हैं, लेकिन फिर भी हमें टाइम मिलता है तो आप सभी के हम कमेंट्स भी पढ़ेंगे। जो आपको कमी नज़र आ रही है तो वो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जो बड़ी कोचिंगों में नहीं जा पाते उनको इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके मिल सके। बाकी आप टेंशन मत लीजिए, आपकी जीके जीएस का तो मैं क्वेश्चन गलत नहीं होने दूंगा। बाकी होली के बाद दोस्तों ऐसी क्लासें लगा देंगे तो मान के चलिए जो कोचिंगों के अंदर गए हैं वो भी छोड़ के घर पे आके बैठेंगे, पढ़ेंगे कि भाई इतनी अच्छी तैयारी हमें ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन में घर बैठे मिल रही है तो हम बाहर क्यों जाए। हकीकत में दोस्तों आप मान के चलिए ऐसी तैयारी दोस्तों हम आपको करवा देंगे और एग्ज़ाम से पहले ऐसा मैटर आपको हम टाइप करके दे देंगे कि भाई ये पढ़ के चले जाओ, कितने भी क्वेश्चन एग्जामिनर आपको घुमा दे, आपका क्वेश्चन है वो बाहर नहीं जाएगा, गलत नहीं होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सेशंस आप सभी को पसंद आई हो तो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। अगर मैंने थोड़ा बहुत ज़्यादा या कुछ और बोल दिया, अगर गलती हो गई तो मुझे माफ़ कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, मिलते हैं आप सभी को कल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। जो दिन में सुनते हैं कृपया नौ बजे लाइव आने की कोशिश करना। जय हिंद, जय भारत।